हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं रमाकांत पटेल और आप देख रहे हैं SCIENCE ZONE Academy Chhindwara. हम बात करने वाले हैं स्टूडेंट्स छत्तीसगढ़ पीएटी और स्टूडेंट्स छत्तीसगढ़ में होने वाले पीवीपीटी प्री वेटनरी और पॉलिटेक्निक टेस्ट के बारे में। तो स्टूडेंट्स यदि आप इस वेबसाइट पर विजिट करते हैं सीजी व्यापम की, तो स्टूडेंट्स आप लोगों को यहाँ पर सिलेबस पैटर्न मिल जाएगा और एग्जाम कितने नंबर का होगा वो भी मिल जाएगा। तो स्टूडेंट्स सबसे पहले तो आपको बता दें कि अभी जो डेट है स्टूडेंट्स उसमें करेक्शन हो चुका है। जी हाँ स्टूडेंट्स, आपकी शैक्षणिक सत्र जो 2024 है इसमें जो पेपर होने वाले थे स्टूडेंट्स, इनकी डेट में परिवर्तन हो चुका है। जी हाँ स्टूडेंट्स, आप लोगों का ये जो पेपर है, ठीक है, पीएटी और पीवीपीटी का, ये स्टूडेंट्स आप लोगों का 9 जून को कंडक्ट कराया जाएगा। ठीक है, इस डेट को आप याद रखिएगा। अब स्टूडेंट्स इसके बाद में यदि हम सिलेबस की बात करें तो स्टूडेंट्स सिलेबस में आप लोगों को अब 150 नंबर का पेपर देखने के लिए मिल जाएगा। अभी तक स्टूडेंट्स यदि आप पेपर की चर्चा करेंगे तो स्टूडेंट्स पेपर आपका 200 नंबर का होता था 2023 तक, मतलब 2022 में, 21 में, 20 में, 23 तक जो पेपर था वो 200 नंबर का हुआ करता था, चाहे वो आपका पीएटी हो, प्री एग्रीकल्चर टेस्ट, ठीक है, या स्टूडेंट्स आपका पीवीपीटी प्री वेटनरी और पॉलिटेक्निक टेस्ट। और ये दोनों जो स्टूडेंट्स आप लोगों के एग्जाम है ये साथ में ही कंडक्ट कराए जाते थे, तो सेम सिलेबस हुआ करता था इनका, ठीक है, और एग्रीकल्चर वालों का भी सेम सिलेबस हुआ करता था 200 नंबर का। अब स्टूडेंट्स यदि आप ध्यान देंगे तो आप लोगों का जो पेपर है वो अब स्टूडेंट्स 150 नंबर का हो गया, चाहे वो एग्रीकल्चर वालों के लिए हो, चाहे वो मैथ्स बायोलॉजी के वालों के लिए हो, ठीक है। तो अब कैसे तैयारी करना होगा आप लोगों को और क्या, ठीक है, सिलेबस में चेंज हुआ है, जरा वो भी देख लीजिए आप लोग। तो स्टूडेंट्स आप, ठीक है, पीएटी का यदि आप पेपर दे रहे हैं तो पीएटी का पेपर मैथ्स वाले बच्चे, एग्रीकल्चर वाले बच्चे, ठीक है, बायोलॉजी वाले बच्चे, किसी भी स्ट्रीम के बच्चे दे सकते हैं। पीएटी का पेपर में स्टूडेंट्स फिजिक्स जो है वो पहले 60 नंबर की आया करती थी, अब 50 नंबर की आएगी, ठीक है। केमिस्ट्री 60 नंबर की आया करती थी, अब स्टूडेंट्स 50 नंबर की आएगी। मैथ्स या बायोलॉजी स्टूडेंट्स आप लोगों की जो है वो 80 नंबर की आया करती थी, ठीक है। अब स्टूडेंट्स मैथ्स या बायोलॉजी जो भी आपका सब्जेक्ट है वो भी अब स्टूडेंट्स 50 नंबर का ही होगा, ठीक है, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। कृषि विज्ञान की यदि हम बात करें स्टूडेंट्स आप लोगों से, तो यदि आप देखेंगे यहाँ पर, ठीक है, जो आपका स्टूडेंट्स कृषि विज्ञान हुआ करता था, ठीक है, एलिमेंट ऑफ साइंस जिसे हम लोग कहते थे, कृषि के लिए उपयोगी विज्ञान एवं गणित, ये 80 नंबर की आती थी पहले, अब 50 नंबर की ही आएगी, ठीक है। इसके बाद में क्रॉप प्रोडक्शन स्टूडेंट्स आप लोगों का 60 नंबर का आता था और पशुपालन भी 60 नंबर का आता था। अब स्टूडेंट्स आप लोगों का फसल उत्पादन 50 नंबर का आएगा और स्टूडेंट्स आपका जो पशुपालन है वो भी 50 नंबर का ही पेपर में पूछा जाएगा। तो स्टूडेंट्स अब आप लोगों का जो पेपर है टोटल 150 नंबर का होगा 200 की जगह, ठीक है। तो ये आप लोगों का चेंज हुआ है। सिलेबस की यदि हम चर्चा करें स्टूडेंट्स तो सिलेबस लगभग वही है, ठीक है, लेकिन स्टूडेंट्स इस बार थोड़ा सा स्टैंडर्ड जो है वो हाई लेवल का हो जाएगा। तो स्टूडेंट्स किसी भी कोचिंग संस्थान से आप कोचिंग ज्वाइन कर सकते हैं जिसमें आपको test series, model question paper, ये स्टूडेंट्स आप लोगों का लास्ट ईयर का पेपर आया था, कुछ इस तरीके से आपसे पेपर में जो है क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो तैयारी का लेवल आपको हाई रखना पड़ेगा। इस तरीके से न्यूमेरिकल रहेंगे कि भैया खोखला बेलन क्या है, कोणीय त्वरण आप लोगों को निकालना है, तो जरा ये क्वेश्चन आप लोग देख लीजिए, यदि बन जाए तो बहुत अच्छी बात है आप लोगों से, ठीक है। फिर स्टूडेंट्स आप लोगों से जो है, ठीक है, पेपर में हार्मोनिक मोशन पर बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, चुंबकीय बल पर क्वेश्चन रहेंगे आप लोगों के। तो इस तरीके से आप लोगों का ये पेपर का लेवल रहने वाला है। ये देखिए स्टूडेंट्स, ठीक है, इस तरीके से आप लोगों को ग्राफ पर बेस्ड जो क्वेश्चन रहते हैं, डायग्राम वाले, कैपेसिटर पर बेस्ड ऐसे क्वेश्चन आएंगे। वृत्ताकार वृत्त की जो गतिमान स्थिति है उस पर बेस्ड क्वेश्चन आएंगे, गतिज ऊर्जा पर। इसके बाद में स्टूडेंट्स आवेश पर ये ग्राफ वाले क्वेश्चन है आप लोगों के डायग्राम बेस्ड। फिर स्टूडेंट्स आप लोगों से आवृत्ति पर बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है। तो लेवल कुछ इस तरीके से रहेगा यदि आप लोगों का फिजिक्स है तो, ठीक है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, बायोलॉजी है, या फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, मैथ्स है। और स्टूडेंट्स जो एग्रीकल्चर वाले बच्चे हैं उनका भी स्टूडेंट्स पेपर थोड़ा सा अफ टफ आएगा। 9 जून को पेपर है, अभी आपके पास में पूरे पूरे एक महीने का समय है। यदि आज भी आप कोचिंग ज्वाइन करते हैं, ठीक है, तो भी स्टूडेंट्स आपकी हम तैयारी करवा के देंगे। जो पेपर में क्वेश्चन आते हैं आईएमपी क्वेश्चन, वो सारे आपको कवर करा के देंगे, जिससे आपका आसानी से पेपर निकल जाए। और 150 नंबर के पेपर में से स्टूडेंट्स आप आसानी से 120 130 नंबर लाकर, ठीक है, टॉप कॉलेज ले सकते हैं। जी हाँ स्टूडेंट्स, यदि आज, ठीक है, आप कोचिंग ज्वाइन करते हैं तो बहुत ही कम फीस में आपको पूरी तैयारी करवा के दी जाएगी, फुल कोर्स विथ रिवीजन के साथ में, ठीक है। तो जो भी बच्चे इंटरेस्टेड हैं जरूर संपर्क कीजिएगा। मिलेंगे फिर ऐसी अपडेट के साथ में, तब तक के लिए thank you, thank you for watching this video, have a nice day.